अब मिलेगी बृजभूषण सिंह को सजा। महिला पहलवानों से यौन उत्पीड़न के आरोपों से घिरे भाजपा सांसद बृजभूषण सिंह की मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं। मंगलवार को जहाँ दिल्ली पुलिस ने उनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल करते हुए उनके गुनाहों को सजा योग्य पाया, वहीं बृजभूषण का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जो मौजूदा हालत में बिल्कुल भी उन्हें राहत देने वाला नहीं है। इस वीडियो में बृजभूषण पहले तो महिला रिपोर्टर को चुप रहने को कहते हैं, इसके बाद उसका माइक भी तोड़ देते हैं। वीडियो सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर बृजभूषण को जमकर सुनाया जा रहा है। वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने भी इसको लेकर सवाल उठाया है। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दाखिल चार्जशीट के हिसाब से उन्हें पाँच साल तक की जेल हो सकती है। इसको लेकर Times now चैनल के रिपोर्टर ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं क्यों इस्तीफा दूंगा, आप मेरे इस्तीफा को लेकर सवाल क्यों पूछ रही हैं। इसके बाद रिपोर्टर ने उनसे दिल्ली पुलिस की चार्जशीट को लेकर सवाल उठाने शुरू कर दिए। सवाल के जवाब में बृजभूषण सिंह जोर से कहते हैं, चुप। इसके साथ ही वह अपनी कार की तरफ बढ़ते रहते हैं। रिपोर्टर सवाल पूछना जारी रखती है। इस बीच बृजभूषण अपनी कार में बैठ जाते हैं और दरवाज़ा बंद करने लगते हैं। रिपोर्ट माइक को दरवाजे के अंदर रखकर उनसे सवाल पूछने की कोशिश करती है। तभी बृजभूषण तेजी से दरवाज़ा बंद कर देते हैं। इसके चलते रिपोर्टर का माइक नीचे गिर जाता है। इस वीडियो को शेयर करते हुए युवा कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने लिखा है कि पहलवानों के यौन उत्पीड़न के आरोपी भाजपा सांसद कैमरे पर महिला रिपोर्टर को धमकी देते हैं, उसका माइक तोड़ देते हैं। क्या महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी बताएंगी कि यह किसके शब्द हैं, यह किसका संस्कार है? वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने सिंह को गुंडा कहा है। वीडियो को रीट्वीट करते हुए मालीवाल ने लिखा कि कल्पना कीजिए, जब यह शख्स कैमरे के सामने महिला रिपोर्टर के साथ इस तरह व्यवहार कर रहा है तो कैमरा बंद होने पर क्या करता होगा। उन्होंने आगे लिखा कि इस व्यक्ति की जगह संसद में नहीं जेल में है। बृजभूषण को 18 जुलाई को कोर्ट में पेश होने का समन। राउज एवेन्यू कोर्ट ने बृजभूषण शरण सिंह को महिला पहलवानों के Sexual harassment मामले में समन भेजकर 18 जुलाई को पेश होने के लिए कहा है। कोर्ट ने आरोप पत्र पर संज्ञान लेते हुए सांसद बृजभूषण शरण सिंह के अलावा कुश्ती संघ के पूर्व असिस्टेंट सेक्रेटरी विनोद तोमर को भी तलब किया है।